Paa Paa TV.
तो लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि भाग्यश्री ने किस तरीके से जितेंद्र की मदद करी थी और इसके कारण दोनों के बीच नजदीकियां भी बढ़ने लगी थी। लेकिन वहीं मंजुलिका को दोनों की दोस्ती रास नहीं आ रही थी और वो भाग्यश्री को परेशान करने के लिए कोई ना कोई चाल चल रही थी। वहीं आपने ये भी देखा कि जब सभी बच्चे आंगन में खेल रहे थे तो मंजुलिका जोर जोर से चिल्लाकर भाग्यश्री को बुलाती है। अब आगे।
अरे क्या हुआ बड़ी माँ, आप इतने गुस्से में क्यों हैं?
तू चुप कर, तेरा यहाँ पर कोई काम नहीं है, चल जा यहाँ से।
माँ, क्या बात है, बताइए।
अरे ये देखो मेरी अलमारी, इसमें से मेरी सोने की घड़ी गायब है और कल भाग्यश्री ही मेरे कमरे को सेट कर रही थी।
अरे दीदी, वो तो बच्ची है, वो सोने की घड़ी लेकर क्या करेगी?
अरे हाँ हाँ, तू तो बस उसका ही साथ दिया कर। हाँ, अपनी बहन पर से तो विश्वास ही उठ गया है तेरा।
अरे दीदी, ऐसी बात नहीं है।
मैंने कुछ भी नहीं किया है, मैं कसम खाती हूँ माँ, मैंने कोई घड़ी नहीं चुराई।
भाग्यश्री ऐसा नहीं कर सकती है मासी माँ, आप उसे चोर कैसे कह सकती हैं?
चलो सभी लोग इसके कमरे में देखते हैं, अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
और सभी लोग भाग्यश्री के कमरे में जाते हैं और मंजुलिका जब कमरे की छानबीन करती है, अलमारी के कपड़े गिरा देती है, सामान यहाँ से वहाँ कर देती है। तभी उसे बिस्तर के नीचे अपनी सोने की घड़ी मिल जाती है।
बेटा, ये घड़ी तुम्हारे कमरे में क्या कर रही है?
माँ, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है कि ये मेरे कमरे में कैसे आ गई, मैंने तो कभी देखी भी नहीं घड़ी।
बेचारी निहारिका भी इशारों इशारों में भाग्यश्री का साथ देती है, लेकिन उसकी कोई भी बात नहीं मानता।
माला, ये चित्रांशु और निहारिका भाग्यश्री का कुछ ज्यादा ही साथ दे रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि इन सब कामों में इन दोनों का भी हाथ हो।
बड़ी माँ, आप हम पर इल्जाम कैसे लगा सकती हैं? हमें तो ये भी नहीं पता था कि आपके पास कोई सोने की घड़ी भी है।
देखा माला, कितनी जुबान चल रही है इन लोगों की। हाँ, निकम्मे।
प्रिय तारा वहां पर इन लोगों को डांट पड़ती हुई देखकर खुश हो रही थी। भाग्यश्री, मुझे पता है तुमने इनकी घड़ी की चोरी नहीं करी है, लेकिन अगर तुम्हें उनकी ये घड़ी पसंद थी तो हमें बताती, हम तुम्हें नई ला देते।
लेकिन माँ।
बस अब इस तरीके से बिना पूछे किसी से सामान नहीं लिया जाता है, समझ गई?
पर माँ, भाग्यश्री ऐसा।
बस बस, अब बहस नहीं, कुछ नहीं बोलना। अब सब लोग बाहर जाओ और बाहर खेलो। और इसके बाद वो सभी को बाहर भेज देती हैं।
तू ये चित्रांशु और निहारिका को अपने घर क्यों नहीं भेज देती? जब से आए हैं परेशान कर रखा है।
अरे दीदी, कैसी बातें कर रही हो आप? आपको तो पता है ना प्रेमनाथ भाई साहब अभी इस समय काफी मुसीबत में हैं। अगर ऐसे में हम उनकी मदद नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
हाँ हाँ, तुम लोगों ने तो समाज सेवा का ठेका ले लिया है बस।
अरे क्या दीदी, आप भी कैसी बातें करती हैं।
खैर छोड़, मुझे पता है तू मेरी बात बिल्कुल नहीं मानने वाली।
वहीं दूसरी ओर चित्रांशु, निहारिका, जितेंद्र और भाग्यश्री इस घटना से काफी दुखी हो गए थे।
निहारिका, मुझे माँ के घर जाना है, अब मुझसे नहीं रहा जाता, मुझे बहुत याद आ रही है उनकी। निहारिका, माँ ने कहा था कि कुछ दिन बाद मुझे घर आना होगा, लेकिन इतने दिन हो गए हैं, अभी तक नहीं गई।
तुम चिंता मत करो भाग्यश्री, तुम्हारी मम्मी जरूर आएगी। मुझे भी यहाँ नहीं रहना है। रोते नहीं हैं, चुप हो जाओ। बिल्कुल बंदरी लग रही हो रोते हुए।
तो चित्रांशु थोड़ी देर बाद घर के टेलीफोन से अपने पिता को कॉल लगाता है।
<laughs> हेलो पापा, आप कहाँ हैं? मुझे लेने आ जाइए, मुझे यहाँ नहीं रहना है। <laughs>
अरे क्या हुआ बेटा, तू ठीक तो है?
पापा कुछ भी ठीक नहीं है। आज बड़ी माँ ने हम पर चोरी का इल्जाम लगाया।
क्या?
हाँ पापा, मुझे यहाँ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। पापा प्लीज आप आ जाइए हमें लेने।
बेटा लेकिन तेरी दादी की तबीयत बहुत खराब है, मैं अभी ऐसे नहीं आ सकता।
<laughs> तो कब आएंगे आप? <laughs>
मैं 4 दिन बाद आऊंगा, ठीक है मेरे बेटे, तू चिंता मत कर।
ठीक है पापा, मैं आपका इंतजार करूंगा।
उसकी ये सारी बातें मंजुलिका चुपके से सुन रही थी और वो जाकर सारी बातें माला देवी को बढ़ा चढ़ाकर बताती है।
अरे माला देख, जिस बात का डर था मुझे वही हुआ। तुझे पता है चित्रांशु अपने पापा से तुम दोनों पति पत्नी की कितनी बुराई कर रहा है?
क्यों, क्या कह रहा था वो?
अरे बोल रहा था कि तुम दोनों उसे बहुत परेशान करते हो और ना जाने क्या क्या। तौबा तौबा।
देख ले तू ही अब।
और हाँ, तेरी बहू भी कम नहीं है, उसको भी मैंने कई बार सुना है बोलती है कि उसे भी मायके जाना है।
मंजुलिका की ये बातें माला को बुरी लगती हैं और वो बच्चों के पास जाती है। क्या बात है चित्रांशु, तुम्हें हम लोग अच्छे नहीं लगते क्या?
नहीं छोटी माँ, ऐसा क्यों कह रही हैं आप?
तुम चिंता मत करो, बस कुछ दिन और हैं और तुम यहाँ से चले जाना। इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती है और वहीं बेचारे दोनों बच्चे काफी मायूस हो जाते हैं।
दुखी मत हो निहारिका।
भाग्यश्री, ये सारी बातें जरूर आपकी मासी माँ ने ही बताई होंगी उनको। मासी माँ बहुत अकड़ू है, तुम लोग परेशान मत हो। अच्छा चलो छोड़ो ये सब, फिर से सांप सीढ़ी खेलते हैं।
हाँ जितेंद्र।
माला देवी भाग्यश्री को हॉल में बुलाती हैं। भाग्यश्री, लो तुम्हारी माँ का फोन आया है।
अच्छा, माँ का फोन? माँ, माँ आप कब आओगे?
वो भी अपनी बिटिया की आवाज सुनकर रोने लगती है। बेटा ऐसे नहीं बोलते, मैंने तुम्हें समझाया था ना विवाह के बाद कैसे रहना है, क्या करना है। तुम तो मेरी रानी बिटिया हो ना बेटा।
माँ, मैं सब कुछ कर रही हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है और आप मुझे इतने दिनों के बाद क्यों कॉल कर रही हैं?
बेटा वो तुम्हारी ससुराल है, तुम्हारे ससुराल में मैं बार बार फोन नहीं कर सकती।
लेकिन क्यों माँ?
बस बेटा ये सब छोड़, तू ये बता अपनी सासू माँ को तंग तो नहीं करती है ना? और ये बता तेरी रोटी सफेद दिखती है या काली, पूरी जला तो नहीं देती ना? और अपनी मम्मी की ये बात सुनकर वो जोर जोर से हंसने लगती है।
<laughs> नहीं माँ, मैं जली हुई रोटियां नहीं बनाती, वो सासू माँ ही करती है रसोई का काम।
तूने देखा कैसे तेरी बहू अपने ससुराल की बेइज्जती कर रही है? छी!
दीदी वो अभी बच्ची है, उसे क्या पता, लेकिन ये भी देखो ना कि उसकी माँ उसे समझा रही है।
तू नहीं समझेगी, कुछ हो गया तो रोना मत।
बेटा यहाँ आइए और अब हमारे साथ खीर पकाना कीजिए, ठीक है?
अरे वाह माँ, खीर, मुझे तो खीर बहुत पसंद है।
मुझे भी पसंद है, दोनों साथ में खाएंगे, ठीक है? तो दोनों साथ में किचन में खीर बनाने की तैयारियां करने लगते हैं। माला बड़े प्यार से अपनी बहू को खीर बनाना सिखा रही थी कि तभी अचानक से नरसिंह देव अपने कमरे से माला को बुलाने लगते हैं।
अरे सुनती हो, वो मेरी फाइल कहाँ गई जिसमें नीले रंग का कवर था? अरे जल्दी आओ, मुझे बहुत जरूरी काम है।
अजी आई, बस 2 मिनट। सुनो भाग्यश्री बेटा, मैं आती हूँ, तब तक तुम यहीं पर रहो और हाँ, घड़ी में देखकर 10 मिनट बाद तुरंत गैस बंद कर देना।
जी माँ जी, बिल्कुल, आप जाइए। आज तो मैं खूब खीर खाऊंगी, बस जल्दी से बन जाए। <laughs>
तभी अचानक चित्रांशु भाग्यश्री को किचन की खिड़की से बुलाने लगता है।
अरे भाग्यश्री जल्दी चलो, खिलौने वाला आया है, उसके पास बहुत अच्छे अच्छे खिलौने हैं।
अच्छा?
हाँ, और मेरे पास पैसे भी हैं, तुम जो चाहो ले लेना। चलो आओ अब जल्दी से, मैं चला।
ये सुनकर वो बहुत खुश होती है और बिना सोचे समझे खीर को ऐसे ही गैस पर चढ़ा हुआ छोड़कर वहां से चली जाती है। दरअसल उस समय वो ये बात भूल गई थी, वो तो बेचारी एक छोटी बच्ची थी, उसे ये सब क्या मालूम था। तो अगले एपिसोड में हम ये देखेंगे कि आगे भाग्यश्री के सामने कौन कौन सी मुसीबतें आने वाली हैं। Thanks for watching.